नमस्कार, मैं शारदा पांडे Asan Zindagi के इस एपिसोड में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी अन्नपूर्णा पूजा के बारे में। जैसा कि इसके पहले Asan Zindagi में पूजा करके दिखाई हूँ, वीडियो डला हुआ है, आप सर्च करके देखें। जैसे 16 दिवसीय पूजा माँ लक्ष्मी का भादो महीने में होता है, उसी प्रकार से ये 16 दिवसीय पूजा माँ अन्नपूर्णा का अगहन महीने के कृष्ण पक्ष की पंचमी से शुरू करके अगहन महीने के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तक चलता है। षष्ठी में समापन हो जाता है, पर व्रत करता षष्ठी के दिन भी व्रत करते हैं, अलोना खा के, यानी नमक बिना खाए व्रत करते हैं। तो आप अगर सर्च करोगे तो आपको पूरा पूजा Asan Zindagi में मिल जाएगा। इस बार ये पूजा 24 नवंबर 2021 दिन बुधवार से शुरू होके 9 दिसंबर दिन गुरुवार तक चलेगा, यानी 9 दिसंबर तक ये पूजा चलेगा। जैसे तमाम लोग हमसे अभी इसके पहले भी कमेंट किए थे कि annpurna puja kab hai, तो वो जयंती के बारे में पूछ रहे थे, जो कि कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा में माँ अन्नपूर्णा, पार्वती स्वरूप माँ अन्नपूर्णा, तो ये कार्तिक महीने के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा पर मनाया जाता है। लेकिन जो 16 दिवसीय पूजा होता है वो अगहन महीने के कृष्ण पक्ष की पंचमी से शुरू होकर अगहन महीने के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तक चलता है। तो व्रत करता है, यानी माँ लक्ष्मी जी का पूजन होता है, मैं उसमें बताई हूँ कि 16 दिवसीय कोई व्रत नहीं कर सकता, तो 3 दिन का बताई हूँ। इसी प्रकार से इसमें 3 दिन या 2 दिन का उतरती चढ़ती का, यानी कि आप एक पंचमी में व्रत कर लें और एक षष्ठी में व्रत कर लें, इसमें नमक नहीं खाना चाहिए। तो ये 2 दिनों का व्रत करें। इसमें 17 गांठों वाला जो धागा होता है, इसका काफ़ी महत्व बताया गया है। 17 गांठों वाला धागा या रेशमी धागे में हो या सूती धागे में हो, 17 गांठों का धागा बनाया जाता है, जो कि पहले दिन यानी कि कृष्ण पक्ष की पंचमी के दिन ही जब स्थापना होती है देवी मैया की, लाल वर्ण की मूर्ति या फोटो रहता है, माँ अन्नपूर्णा की स्थापना होता है, कलश वगैरह, तो 17 गांठों वाला जो धागा है वहीं पर रख के माँ के सन्मुख, सन्मुख यानी सामने रख के विधिवत पूजा की जाती है। धूप, दीप, गंध, कपूर, फूल, चंदन, रोली, सिंदूर, हल्दी, अक्षत, इन सब से विधिवत पूजा उस धागे की की जाती है। फिर पुरुष दाहिने हाथ में और महिला है तो बाएं हाथ में जो व्रत करता है वो बांध लेते हैं इस धागे को, और इसको 16 दिनों तक बांधे रहते हैं। 17वें दिन इस धागे को पुनः उतार के माता के सामने रख दिया जाता है और ऐसा कहा जाता है कि हमारा व्रत और पूजा पूर्ण हुआ, जो भूल चूक हुई हो उसको क्षमा करें। वहाँ पर जो मालकिया वगैरह बनाई जाती हैं, जो अष्टदल कमल बनाए जाते हैं, नए धान का जो नया धान अभी फसल में होता है, इन सब चीज़ों का, तो इन सब चीज़ों को या जो गगरी में धान निकाल के या चावल निकाल के रखा जाता है, अपने में ही उपयोग किया जाता है, किसी अन्य को नहीं दिया जाता है। अगर महिलाओं को सत्रहवें दिन भोजन वगैरह कराना भी है तो दूसरे अन्न का, यानी उस पूजा के अन्न से अलग जो अन्न है उसका कराते हैं। और सत्रहवें दिन, जैसे कि इस व्रत का नियम है कि सोलह, जैसे कि जो भी अन्नपूर्णा का व्रत करना चाहते हैं, अन्नपूर्णा व्रत कथा जरूर मंगाएं। उसमें बनारस के जो धनंजय और उनके बड़े भाई के जो कथा है वो अगस्त मुनि भगवान श्री रामचंद्र जी को सुनाते हैं और भगवान श्री कृष्ण जी उसी कथा को युधिष्ठिर को बता रहे हैं कि क्या कथा है और क्यों इस व्रत और पूजा को करने से क्या फल मिलता है। इसका जो संकल्प है, विधि है, सब जानना चाहिए कि अन्नपूर्णा जो व्रत का संकल्प आप लोगे तो ये सोलह वर्षों तक का होता है। सत्रहवें वर्ष में उद्यापन किया जाता है अन्नपूर्णा पूजा व्रत का। तो इसमें जैसे कि माँ लक्ष्मी का पूजा होता है भादो महीने में, उसे इनका पूजा का बहुत महत्व है। पूजा करना चाहिए, इनका व्रत उतर चढ़ते रहें और नियम निभा सकते हैं। जिन सोलह दिनों तक माता का स्थापना हुआ है तो उसमें नियम निभा सकते हैं। नियम यानी कि सात्विक भोजन करना और जो भी नियम है कि बाहर का भोजन न करना, तेज न बोलना, तमाम छल कपट विश्वासघात, ये सब चीज़ों से परे रहना, सिर्फ माता का ही स्मरण करना, स्तोत्र पाठ, भगवान शिव जी की भी पूजा होती है माता के साथ, स्कंद की माता है। तो मैं आपको बता रही हूँ, तो जैसे कि अभी ये बता रही हूँ कि सोलह दिवसीय जो पूजन होता है, जब सत्रहवें दिन सत्रह प्रकार के भोगों से यानी प्रसादों से माता का भोग लगाया जाता, माता को भोग लगाते हैं। सत्रह प्रकार का भोग तैयार करके उसमें सात प्रकार का फल भी होता है, फल का भी भोग माता को लगाया जाता है। तो सात प्रकार का फल हो गया। बाकी अनाज का जैसे कि गुलगुला, मीठी पूड़ी, खीर, जो भी अन्न का भोग होता है, ये सब बना के भोग लगा के और अपने घर में भी खिलाएं लोगों को और खुद भी प्रसाद ग्रहण करें। अलोना खाए तो अलोना है तो फल खा के भी सत्रहवें दिन व्रत कर सकते हैं। और उद्यापन के समय ब्राह्मणों को भी भोजन कराना, अगर सामर्थ्य हो तो ब्राह्मणों को भी भोजन कराएं, उनको कुछ दान दें, जो भी आप कर सकें, नहीं तो महिलाओं को भी भोजन करा सकते हैं। तो मैं आपको बता रही हूँ अन्नपूर्णा व्रत पूजा के बारे में। तो विशेष कर आप किताब जब पढ़ोगे व्रत कथा, तो उसमें है कि माँ अन्नपूर्णा का जो मूर्ति है, विग्रह है, वो एकदम गुड़हल के फूल की तरह लाल रंग की होनी चाहिए। और आप व्रत कथा ये देखिए कि भगवान शिव को अन्न का दान करते हुए माँ अन्नपूर्णा, ये माँ गौरी स्वरूप ही हैं, माँ अन्नपूर्णा दान कर रही हैं। जिस समय अकाल पड़ा था, यानी कि जो इतिहास में जब इसमें अकाल पड़ा था, पानी नहीं बरसा था, अन्न नहीं हुआ था, तो भगवान शिव माँ अन्नपूर्णा का रूप लिए माँ पार्वती से भिक्षा मांगते हैं और सभी अपने जितने उनके भक्त रहते हैं, जितने भी अन्न से और जल से रहित रहते हैं, उनके पास नहीं रहता, उनको भगवान बांट देते हैं। और सभी पूजा व्रत के लिए भी बताया जाता है कि अन्नपूर्णा माता की पूजा करने से सिर्फ अन्न से ही घर नहीं भरा रहता है, अन्न और कई प्रकार के धन, पशु धन, पुत्र पौत्र, जितने घर में खुशियाँ सभी चीज़ों से घर भरा रहता है। माँ लक्ष्मी का पूजन भी करने से इसी प्रकार से लक्ष्मी से सभी चीज़ें आती हैं घर में, तो लक्ष्मी का भी पूजन इसी प्रकार से होता है जैसे अन्नपूर्णा जी का पूजन होता है। तो मैं आपको बता रही हूँ, नया धान यानी जो अभी इस फसल का जो धान होता है उसी का उपयोग पूजा में, अक्षत में, अष्टदल कमल में, कलश में, सभी में किया जाता है। जैसे कि अभी अगहन महीने का जो गुरुवार आएगा उसमें भी नए धान का ही उल्लेख किया गया कि नए धान से ही सभी चीज़ों को पूजा में सम्मिलित करके पूजा किया जाता है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि अन्नपूर्णा पूजा इस बार 24 नवंबर से 9 दिसंबर तक है। इस बीच में आप तैयारी कर लें सभी चीज़ों का जो पूजा में लगता है, और तैयारी करने के बाद आप विधि विधान से संयम से माँ का स्थापना कर लें। एक जगह, ऐसे जगह जहाँ की सब का आवाजाही न रहे, एकांत में पूजा घर हो तो वहाँ पर स्थापना कर लें और सुबह शाम दीप प्रज्वलित करें, माता की आरती गाएं, कपूर जलाएं और रोज़ फूलों की माला, लाल फूलों की माला, पुष्प, ये सभी चीज़ें नवीनतम चढ़ाएं, माँ को चुन्नी भी ओढ़ाएं। तो ये सब चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। Asan Zindagi में आप वीडियो सर्च करके देखें, उसमें पूरा दिया हुआ है। और कैसे सत्रह प्रकार का भोग लगा के आपको सत्रहवें दिन पूजा भी करना है। और बंधा हुआ जो आपका सत्रह गांठ का बंधन है उसको भी उतार के माता के पास रख के क्षमा याचना करनी है। माँ अन्नपूर्णा अन्नों की देवी मानी गई हैं। कहीं कहीं घरों में इनका तस्वीर, इनका फोटो रसोई घर में लगाया जाता है या छोटा सा ऐसे गौखा टाइप का रहता है उसमें भी रखा जाता है अन्नपूर्णा माता का फोटो। और सत्रहवें दिन जिस दिन पूजा विशेष जिस दिन पकवान बनता है उस दिन रसोई को अच्छी तरीके से साफ करके और जो घर के रोज़ के उपयोगी बर्तन रहते हैं उसमें भोग नहीं लगाया जाता है। यानी आप सत्रह प्रकार के जब भोग लगाओगे तो उसमें सत्रह ठो पात्र भी होना चाहिए। तो इसीलिए शुद्धता और स्वच्छता के लिए दोने में भोग लगाया जाता है। और वो दोना अगर पलाश पत्ती की हो, जैसे कि माँ अन्नपूर्णा माँ गौरी का ही रूप हैं, स्वरूप हैं, और भगवान शिव भी उन्हीं से संबंधित हैं, तो पलाश की पत्तियाँ इन सबको बहुत प्रिय है क्योंकि चंद्रमा से संबंधित है। तो पलाश की पत्तियों की दोना से सत्रह दोना आप बाजार में खरीद लें या पत्ती ही रहे तो उसी पर बड़ी बड़ी पत्तियाँ होती हैं, कटी पिटी नहीं, तो उसी पर आप सत्रह प्रकार का भोग लगा के और फिर माता को अर्पण करें। भगवान शिव जी की भी पूजा होती है, लेकिन साफ सफाई का विशेष ध्यान रखें कि जो हम जिन कटोरियों में, प्लेटों में खाते हैं उसमें भगवान को भोग नहीं लगाया जाता। सत्रह दोना मंगा लें या पलाश का दोना ना मिले तो ऐसे ही हरे पत्तों का दोना होता है, उसमें मंगा के आप भोग लगा सकते हैं। जब भोग लगाया जाता है तो आसमनी यानी जल भी भगवान को दिया जाता है। तो एक लोटकी में जल रहे जिसमें से कुश जो होता है जल छिड़कने का, तो आचमनी ऐसे घुमा के तीन बार जल से पवित्र करके भोजन को अर्पण करें और भोजन अर्पण करने के बाद तीन बार और भी आचमनी किया जाता है। इसी प्रकार से आरती वगैरह में जो भी पैसे चढ़ाए जाएंगे वो सभी पैसे घर की लड़कियों को, घर की कन्याओं को दिया जाएगा। पूजा से संबंधित कोई भी चीज़ें बाहर वालों को नहीं दी जाएगी। तो ये बताई हूँ मैं अन्नपूर्णा इस बार कब से कब तक शुरू हुआ है। तो अन्नपूर्णा का जो पूजन है सूर्य उदय के बाद जो स्थापना किया जाएगा पहले दिन का, यानी कि 24 तारीख को सूर्योदय के बाद अच्छी तरीके से बाल धो के नहा लें, नहाने के बाद स्थापना करें और उसी दिन यानी कि जिस समय पूजा करते हैं हर दिन उसी समय पूजा शुरू करें सुबह, और जिस समय शाम की आरती होती है उसी समय शाम की आरती करें। ना है कि कभी सुबह आप सात बजे पूजा कर लिए, कभी दस बजे पूजा किए, कभी शाम को देर में किए, कभी जल्दी, ऐसा नहीं करना चाहिए। भले ही जो व्यक्ति, एक व्यक्ति पूजा कर रहा है तो वो अगर कहीं और है या नहीं कर पा रहा है तो घर का कोई भी व्यक्ति उसी समय पर जाके घर का पूजा करे और शाम की आरती भी करनी चाहिए। तो मैं आपको बताई हूँ अन्नपूर्णा पूजा व्रत के बारे में, जो कि बहुत साधारण, बहुत आसान तरीके से बताई हूँ। इसी तरीके से आप पूजा स्थापना करें। आगे के जो भी व्रत त्यौहार आ रहे हैं वो सभी के वीडियो आपको मिलेंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको सभी नए वीडियो मिलेंगे और हमारे साथ बने रहें, देखते रहें Asan Zindagi. तब तक के लिए नमस्कार।